G N Bharat, जन जन तक। BANK OF INDIA में हुई पंद्रह करोड़ की JALSHAZI, CBI झारखंड ने दाखिल किया आरोप पत्र। चार्टर्ड अकाउंटेंट अनीस अग्रवाल समेत पांच के खिलाफ आरोप पत्र दायर। इसके अलावा बद्री केदार उद्योग और सरावगी बिल्डर्स के खिलाफ भी आरोप पत्र दायर किया गया। इन लोगों ने लोन लेने के लिए फर्जी गारंटी दी। सीए की सलाह पर भी अमित सरावगी ने अपने नौकरों के नाम पर कई कागजी फॉर्म बनाए। CBI ने BANK OF INDIA में हुई पंद्रह करोड़ रुपए की JALSHAZI के मामले में चार्टर्ड अकाउंटेंट अनीस अग्रवाल समेत पांच के खिलाफ आरोप पत्र दायर कर दिया है। जिन अभियुक्तों के खिलाफ आरोप पत्र दायर किया गया है उनमें अमित सरावगी, अभिषेक अग्रवाल और ज्ञान प्रकाश शामिल हैं। इसके अलावा बद्री केदार उद्योग और सरावगी बिल्डर्स के खिलाफ भी आरोप पत्र दायर किया गया है। CBI द्वारा दायर आरोप पत्र में कहा गया है कि बद्री केदार उद्योग के अमित सरावगी और सीए अनीस अग्रवाल ने सुनियोजित साजिश के तहत बैंक के साथ JALSHAZI की। बद्री केदार उद्योग के नाम पर बैंक से पंद्रह करोड़ रुपए का कर्ज लिया। कर्ज लेने के लिए फर्जी गारंटी दी। बैंक ने यह राशि कपड़ा व्यापारी के लिए दी थी। कर्ज लेने के बाद इस रकम को शेल कंपनियों के माध्यम से घुमाकर सरावगी बिल्डर्स के खाते में ट्रांसफर किया गया। इस काम के लिए सीए ने भी अपने चपरासी के नाम पर एक कंपनी बनाई। इसके बाद कपड़ा व्यापार के नाम पर बैंक से मिले कर्ज की रकम में से छह दशमलव छह नौ करोड़ रुपए चपरासी के नाम पर बनी कंपनी के खाते में ट्रांसफर कराए गए। सीए की सलाह पर ही अमित सरावगी ने अपने नौकरों के नाम पर कई कागजी फॉर्म बनवाए। इन कागजी फॉर्मों का मालिकाना हक नौकरों को दिया गया। अपने राज्य से जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें।